Hello everyone, study with us में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं research aptitude से रिलेटेड इंपॉर्टेंट MCQ। और ये वीडियो जो है सुपर इंपॉर्टेंट है, इसमें जितने भी क्वेश्चंस लिए गए हैं वो सारे के सारे एग्जाम्स में पूछे गए क्वेश्चंस हैं, ठीक है। और अगर आप research aptitude के टॉपिक को पढ़ना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, तो एक्सप्लेनेशन की जो हमारी वीडियोज़ हैं वो मैंने प्लेलिस्ट में डाल रखी है, आप चाहें तो वो वीडियोस को देख सकते हैं। लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा। ऐसी रिवीजन वीडियोस अगर आपको पसंद आती हैं तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें, ताकि ऐसे ही वीडियोस आपको मिलते रहे हर टॉपिक पर, ठीक है। तो रिवीजन वीडियोस अब आपको मिलती रहेंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन ये है कि निम्नलिखित में से किस व्यवस्था में विचारों और मुद्दों की व्यापक रेंज को संभव बनाया जा सकता है? ठीक है, तो क्वेश्चन हमसे ये कह रहा है, देखिए इसे इंग्लिश में भी लिखा गया है कि निम्नलिखित में से किस व्यवस्था में विचारों और मुद्दों की व्यापक रेंज को संभव बनाया जा सकता है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, सम्मेलन में। ठीक है, सम्मेलन में हम किसी भी मुद्दे को जो है व्यापक बना सकते हैं इस पे विचार विमर्श कर कर। ठीक है, तो सही आंसर हो जाएगा सम्मेलन। ठीक है, अगर इसी क्वेश्चन को हम फैलाना चाहें तो बहुत ही बड़ा वीडियो बन जाएगा, हर एक क्वेश्चन को अगर मैं फैलाऊंगा तो। ठीक है, क्योंकि अगर मैं सम्मेलन की बात करूं तो सम्मेलन देखिए तीन प्रकार के होते हैं। एक सम्मेलन होता है क्षेत्रीय स्तर पर, ठीक है, जो कि क्षेत्रीय समस्याओं के समाधान के लिए जो है आयोजित किया जाता है। दूसरा होता है राष्ट्रीय सम्मेलन, ठीक है, जो राष्ट्रीय स्तर पर किया जाता है, जो कि खास तौर से धार्मिक, सामाजिक या फिर शैक्षिक स्तर पर हो सकता है। ठीक है, और एक होता है अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन। अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन जो होता है वो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे होता है, जो किसी विशेष मुद्दे को लेकर के आयोजित किया जाता है। ठीक है, अब, अब अंतर्राष्ट्रीय में भी कई प्रकार के बन जाते हैं सम्मेलन। ठीक है, तो इससे काफ़ी एक्सप्लेनेशन जो है काफ़ी इसका बड़ा हो जाएगा। तो वीडियो जब मैंने ऑलरेडी बना रखी है इन सब टॉपिक पे, तो आप उन्हें ज़रूर देख लें। ठीक है, और इस वीडियो के एंड में भी मैं जो है लिंक दे दूंगा। इस वीडियो के जैसे ये वीडियो ख़त्म होगा वैसे ही आपको जो है सभी वीडियो का प्लेलिस्ट भी मिल जाएगा। ठीक है, तो उसके एंड में भी मैं प्लेलिस्ट डाल दूंगा। तो इंग्लिश वाले स्टूडेंट के लिए खास तौर से नीचे में इंग्लिश में भी लिखा हुआ है, आप उसे भी पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा शोध, निम्नलिखित में से कौन सा शोध जो है नैतिकता का मुद्दा हो सकता है, नैतिकता का मुद्दा हो सकता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number B, option number B, निर्देशन तकनीकों का विकल्प। ठीक है, निर्देशन तकनीकों का विकल्प। इंग्लिश में अगर मैं इसे कहूं तो which of the following research may be an ethic issue. तो इसका answer option number B, choice of guidance techniques.
नेक्स्ट है, एक शोधकर्ता बच्चों की चिंता उन्मुखता पर पोषण विधि के प्रभाव के आकलन करने का प्रयास करता है, कौन सी शोध पद्धति इसके लिए उपयुक्त है? देखिए, अगर आप लोग research aptitude पढ़ रहे हैं तो आपको हर एक रिसर्च को जो है विस्तार से पढ़ना होगा, ठीक है। तो अब देखिए, अब इसमें पूछ लिया है कि अगर आप बच्चे की चिंता उन्मुखता पर जो है कि पोषण विधि, ठीक है, चिंता उन्मुखता पर पोषण विधि के प्रभाव के आकलन के लिए आप कौन सा जो है शोध यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कार्य उत्तर पद्धति का जो है इसमें इस्तेमाल किया जाएगा, ठीक है ना। शोध विधि पूछ रहा था इसमें, तो याद रखें कार्य उत्तर पद्धति, ठीक है। इंग्लिश में हम इसे कहेंगे post facto method, post facto method. Next है, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से शोध के किस प्रकार में मौजूदा स्थितियों में सुधार पर ध्यान केंद्रित किया जाता है? ठीक है, सुधार की बात की जाती है तो ऐसा किया जाता है क्रियात्मक शोध में। ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का सही आंसर है, क्रियात्मक शोध में, ठीक है। इसमें होता यह है कि किसी भी शिक्षा संबंधी जो समस्या होती है उसकी पहचान की जाती है और फिर उसका समाधान खोजा जाता है, ठीक है। इसे इंग्लिश में कहते हैं हम फंक्शनल रिसर्च। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक शोध प्रबंध, ठीक है, एक शोध प्रबंध लेखन फॉर्मेट को अंतिम रूप देने के देने में निम्नलिखित में से कौन सा पूरक पृष्ठों का भाग बनेगा? ठीक है, पूरक पृष्ठों का भाग बनेगा। अब रिसर्च डिजाइन अगर आपने सही से पढ़ रखा है तो आप इसका आंसर जरूर जानते होंगे, ठीक है, रिसर्च डिजाइन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C, option number C, ठीक है, ग्रंथ सूची और परिशिष्टि, ठीक है, ग्रंथ सूची और परिशिष्टि। क्या आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं कि ग्रंथ सूची और परिशिष्टि जो होता है या परिशिष्ट जो होता है उसमें क्या चीज़ जो है दर्ज की जाती है, क्या चीज़ लिखी जाती है? आप मुझे कमेंट में बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुस्तकों के और दस्तावेज प्रमुख स्रोत हैं। पुस्तक के और दस्तावेज के प्रमुख स्रोत हैं, तो प्रमुख स्रोत कौन से होते हैं यहाँ पर दे रखे हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, ऐतिहासिक अनुसंधान के आंकड़ों के लिए, ठीक है, ऐतिहासिक अनुसंधान के आंकड़ों के लिए पुस्तक और दस्तावेज जो है प्रमुख स्रोत माने जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शोध की शोध की गहराई निम्नलिखित किसको एक में निहित है?
शोध की गहराई निम्नलिखित में से किसको या किसमें एक, किसी एक में निहित है? ये टाइप यहाँ पे गलत हुआ है, ठीक है, किसी एक में निहित है, तो कौन सी है जिससे आप शोध की गहराई को जान सकते हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, शोध द्वारा अर्जित तथ्य, कि आप कितने फैक्ट्स जो हैं वो अपने शोध में रखते हैं, ये पता चलता है, ये बताते हैं, ये फैक्ट्स जो हैं ये बताते हैं कि आपकी जो रिसर्च है वो कितनी डीपेस्ट है, कितनी गहराई तक आपने रिसर्च की है। तो फैक्ट्स इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुसंधान में वैज्ञानिक पद्धति का एक मुख्य मुख्य उद्देश्य होगा यहाँ पे, ठीक है, उद्देश्य होगा यहाँ पर अनुसं-, अनुसंधान में वैज्ञानिक पद्धति का एक मुख्य उद्देश्य होता है, कौन सा होता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A, option number A, आंकड़ों के विश्लेषण में सुधार, ठीक है, आंकड़ों के विश्लेषण में सुधार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शोध को वर्गीकृत कर सकते हैं, शोध को वर्गीकृत कर सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर, देखिए मात्रात्मक शोध और गुणात्मक शोध में भी कर सकते हैं और मूल प्रायोगिक और क्रिया शोध में भी कर सकते हैं, तो उसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही आंसर होगा, उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से कौन सी शोध विधि नहीं है? ठीक है, कौन सी शोध विधि नहीं है आपको इसमें बताना है, कौन सी शोध विधि नहीं है। देखिए जितने भी क्वेश्चंस मैं आपको बताता हूं इनका आंसर जो है आप पहले गेस किया करें, देखा करें कि आपके अनुसार आप इसका जो आंसर है वो क्या होगा, ठीक है ना, और फिर मैं जब उसके आंसर बताता हूं तो आप मैच क्या करें कि देखें आपका कितना जो आंसर है वो सही गया है। इससे ये पता चलेगा कि आपकी जो तैयारी है इस विषय पर कितनी है, ठीक है, क्योंकि ये ईजी क्वेश्चन नहीं है, टफेस्ट क्वेश्चन है, और ज़्यादातर किताबों में जो क्वेश्चंस होते हैं वो काफ़ी ईजी होते हैं, तो हमें वो सॉल्व करने के बाद लगता है कि हमें रिसर्च का टॉपिक जो है काफ़ी अच्छी तरह से आता है, लेकिन हकीकत में ऐसा नहीं होता है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, अवलोकन, ठीक है, अवलोकन जो है इसका सही आंसर है। इंग्लिश में हम इसे कहेंगे ऑब्जर्वेशन, ठीक है, ऑब्जर्वेशन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौलिक अनुसंधान किसकी योग्यता को दर्शाता है? मौलिक अनुसंधान जो है वो किसकी योग्यता को दर्शाता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, नए सिद्धांतों की स्थापना। ठीक है, नए सिद्धांतों की स्थापना को दर्शाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुसंधान की रिपोर्ट में ग्रंथ सूची जो है वो क्या दर्शाती है या क्या बताती है, ये क्वेश्चन है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जो ग्रंथ सूची होती है, ये जो ग्रंथ सूची होती है वो भावी अनुसंधान में दिलचस्पी रखते हैं और उन आ, उनकी सहायता करती है। यानी कि अगर बाय the way कोई टॉपिक है या कोई विषय ऐसा है जो कि अनुसंधान जिस पे किया गया है, तो जो ग्रंथ सूची जो होती है ये फ्यूचर में अगर कोई रिसर्च करना चाहता है उसी टॉपिक पर, तो उस छात्र के लिए वो ग्रंथ सूची काफ़ी यूज़फुल होगी। क्यों? क्योंकि उससे और भी जो है उसे डाटा मिलेंगे, अच्छे अच्छे फैक्ट्स वो इकट्ठा कर पाएगा। ठीक है, होती क्या है ग्रंथ सूची? ग्रंथ सूची ये होती है, जैसे मान लो कोई किताब लिखी गई तो उस किताब में जो चीज़ लिखी गई है वो किस किस किताब से ली गई है, उस किताब का नाम और उसके लेखक का नाम जब लिखा जाता है तो वो तैयार होती है ग्रंथ सूची। तो ये फ्यूचर में आने वाले जो रिसर्चर होते हैं, स्कॉलर्स होते हैं, उनके लिए काफ़ी यूज़फुल होती है। ठीक है, तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है, जिस अध्ययन में अनुसंधानकर्ता प्रभाव को खोजने का प्रयास करता है उसे कहते हैं, उसे क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर होगा option number B, option number B, ex post facto research, ex post facto research. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब जनसंख्या समिति हो तो कौन सी तकनीक अपनाई जाती है? जब जनसंख्या समिति हो तो कौन सी तकनीक अपनाई जाती है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, क्रमबद्ध प्रतिचयन तकनीक। ठीक है, क्रमबद्ध प्रतिचयन तकनीक अपनाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुसंधान की खोज की प्रमा, प्रमाणिकता निर्भर करती है, किस पर निर्भर करती है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, वस्तुनिष्ठता पर, यानी ऑब्जेक्टिविटी पर जो है डिपेंड करती है। ठीक ना, प्रमाणिकता।
तो वीडियो पसंद आ रहा हो तो लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें। आप इस टॉपिक को विस्तार से जो है पढ़ना अगर चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है। research aptitude की हमारी सारी वीडियोस को आप देख सकते हैं और इस वीडियो के एंड में भी आपको जो है लिंक मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैज्ञानिक अनुसंधान की प्रमुख अभिलक्षण है। ठीक है, वैज्ञानिक अनुसंधान के प्रमुख अभिलक्षण है कौन से? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी। ठीक है, वैज्ञानिक अनुसंधान के अभिलक्षण या कहें कि विशेषता ये तीनों तीनों की तीनों हैं, अनुभव सिद्ध, सैद्धांतिक और प्रायोगिक। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा जो है वो करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुसंधान अनुसंधान की समस्या का चुनाव निम्नलिखित में से किस दृष्टिकोण से होता है? किस दृष्टिकोण से होता है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number option number C, option number C इसका करेक्ट आंसर है, सामाजिक प्रासंगिकता। ठीक है ना, सोशल रिलीवेंस से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्षेत्र कार्य क्षेत्र कार्य आधारित शोध को निम्नलिखित वर्ग में रखा जाता है। तो ऐसा शोध कहलाता है, क्या कहलाता है? ऑप्शन नंबर जो है ऑप्शन नंबर इसका ए सही है, इंद्रिय इंद्रिया अनुभव परक शोध। ठीक है, तो ये इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, और यहाँ पर ये आदृत नहीं होगा, आघृत होगा, यहाँ पर आधृत, आधृत। ठीक है, आधृत सोच शोध को निम्नलिखित वर्ग में रखा जाता है। तो सही आंसर ऑप्शन नंबर ए, इंद्रिया अनुभव परक शोध। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शोध सदैव है। शोध सदैव है, क्या होता है शोध? तो शोध मैं बता दूं ये पूर्व ज्ञान का सत्यापन भी होता है, यानी कि पहले के जो ज्ञान होते हैं उनको जांचना परखना भी शोध कहलाता है। न्यूतन यानी नए ज्ञान का गवेषणा यानी कि नए ज्ञान की एक तरीके से खोज भी शोध कहलाती है, और ज्ञान के अंतराल की पूर्ति भी शोध कहलाती है। तो उपयुक्त सही, उपयुक्त सभी जो है इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब कोई शोध समस्या विषम जनसंख्या से संबंधित हो तब सर्वाधिक उपयुक्त प्रतिदशा पद्धति होगी, कौन सी होगी?
देखिए प्रति प्रति दर्शा पे भी जो है स्पेशल वीडियो मैंने बना रखा है, वो भी आप देख सकते हैं। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, स्तरबद्ध प्रतिदर्शा। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी जो है इसका करेक्ट आंसर है। तो इस तरीके से ये तो था हमारा वीडियो जिसमें हमने 20 क्वेश्चन जो हैं डिस्कस किए हैं research aptitude से रिलेटेड। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो की स्क्रीन पर जो आपको प्लेलिस्ट दिख रही है आप उस पर क्लिक कर सकते हैं। लगभग 180 वीडियो जो है, 170 से 180 वीडियोस आपको वहां पर मिल जाएंगे। हर एक टॉपिक पर वीडियोस है, तो आप उन्हें देखकर अच्छे से पढ़ सकते हैं। तो मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.